हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज दोस्तों। जैसे कि दोस्तों हरियाणा सामान्य ज्ञान से रिलेटेड हमने सीरीज चला रखी थी और एट पार्ट दोस्तों हमने जो है अपडेट भी कर दी हैं, वो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन लिंक में हमने टेलीग्राम का ग्रुप दिया हुआ है, वो भी दोस्तों जरूर ज्वाइन कर लें ताकि जो है ये जितनी भी pdf बनती है वो हम जल्द से जल्द वहां आपको प्रोवाइड करवा सकें। तो दोस्तों बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आप भी दोस्तों पार्टिसिपेट करें ताकि पता चल सके आपका इस हार्ड लेवल की सीरीज के अंदर क्या स्कोर होता है। प्रसिद्ध रिलैक्सो जूता उद्योग कहां स्थित है? बात कर ली गई है रिलैक्सो जूता उद्योग की। राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन दोस्तों डी इसमें राइट रहेगा, झज्जर के अंदर। ये रिलैक्सो जूता उद्योग दोस्तों हमारा कहां है? झज्जर के अंदर। इसकी स्थापना दोस्तों 1995 और 1996 के बीच में जो है की गई थी। तो राइट ऑप्शन दोस्तों हमारा क्या रहेगा? डी, झज्जर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा का पहाड़ों का नगर किसे कहा जाता है? पहाड़ों के नगर की बात कर रहे हैं। ऑप्शन राइट दोस्तों डी रहेगा, तोशाम। तोशाम के अंदर दोस्तों बहुत सारे पहाड़ हैं, ठीक है। तो तोशाम की पहाड़ी पर दोस्तों एक पंचतीर्थ भी बना हुआ है, वहां से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो तोशाम जो है पहाड़ों के नगर के नाम से भी जाना जाता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ जो हमारी क्रेशर है, बजरी है, इस टाइप के जो खनिज पदार्थ है जो यहाँ से पहाड़ों से टूट तोड़कर निकाले जाते हैं, ठीक है, बनाए जाते हैं, जो हमारे भवन निर्माण के काम आते हैं। तो हरियाणा का पहाड़ों का नगर जो है किसे कहा जाता है? तोशाम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा के किस जिले में भवन निर्माण की सामग्री सर्वाधिक पाई जाती है? यहाँ दोस्तों भवन निर्माण की, ठीक है, जैसे तोशाम के अंदर तो हो जाती है बजरी या दोस्तों हमारे क्रेशर से रिलेटेड, लेकिन यहाँ संयुक्त रूप से पूछ ली गई है भवन निर्माण की, क्योंकि दोस्तों एक भवन निर्माण के लिए बहुत सारी चीजों की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, सीमेंट है, सरिया है, ठीक है, बजरी है, क्रेशर है। तो संयुक्त रूप से बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा डी, गुरुग्राम में। दोस्तों हरियाणा के गुरुग्राम जिले में भवन निर्माण की सामग्री सर्वाधिक पाई जाती है। राइट ऑप्शन दोस्तों क्या रहेगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य किस वर्ष केरोसिन मुक्त घोषित किया गया? हरियाणा राज्य को किस वर्ष केरोसिन मुक्त घोषित किया गया? राइट ऑप्शन रहेगा हमारा ए, वर्ष 2017 के अंदर हरियाणा को केरोसिन मुक्त घोषित किया गया था। पूरा पूछा जाए तो दोस्तों 1 अप्रैल 2017 के अंदर हरियाणा राज्य को केरोसिन मुक्त घोषित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के किस जिले में यूरेनियम के भंडार मिले हैं? यूरेनियम के भंडार मिले हैं। राइट ऑप्शन ए रहेगा दोस्तों हमारा महेंद्रगढ़ के अंदर जो है, महेंद्रगढ़ वैसे भी दोस्तों खनिज संपदा में अव्वल रहा है। हरियाणा के ज़िले की हम बात करें तो राज्य के महेंद्रगढ़ ज़िले में यूरेनियम के भंडार मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा के किस वन्य जीव अभ्यारण्य में खेर व साल के वृक्ष की प्रधानता है? खेर व साल के वृक्ष की प्रधानता है। ऑप्शन राइट रहेगा हमारा बी, कालेसर। कालेसर दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान जो हमारा यमुनानगर के अंदर है, यहाँ पर इसकी स्थापना दोस्तों 2003 में की गई थी। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है खेर व साल के वृक्ष पाए जाते हैं, इसकी सबसे ज़्यादा प्रधानता यहाँ पर है। यमुना नदी दोस्तों इस अभ्यारण्य के ठीक बीचों बीच होकर गुजरती है और इस अभ्यारण्य के अंदर दोस्तों जंगली मुर्गे भी पाए जाते हैं जो बहुत ज़्यादा फ़ेमस है। भौंकने वाले हिरण की जो है यहाँ पे सर्वाधिकता पाई जाती है, इसलिए भी दोस्तों ये बहुत ज़्यादा फ़ेमस है। इसके अलावा दोस्तों जंगनुमा धब्बेदार बिल्लियाँ भी यहाँ पाई जाती है। इसके अलावा तेंदुआ, भालू, कंकड़, सांबर ये दोस्तों संयुक्त रूप से हो जाते हैं जो हर एक अभ्यारण्य में आपको मिल जाएँगे। तो दोस्तों राज्य का दूसरा राष्ट्रीय उद्यान कालेसर राष्ट्रीय उद्यान है, यमुनानगर के अंदर स्थित है। 2003 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, राज्य में पंचायती राज का मध्य स्तर क्या है? मध्य स्तर क्या है? राइट ऑप्शन रहेगा हमारा ऑप्शन सी, पंचायत समिति। राज्य में पंचायती राज का मध्य स्तर क्या है? पंचायत समिति। Right option C. Next question है, भारत का सबसे बड़ा अत्याधुनिक खेल छात्रावास कहाँ स्थापित किया गया है? अत्याधुनिक खेल छात्रावास। ऑप्शन राइट जैसे कि दिया हुआ है बी, गुरुग्राम। दोस्तों गुरुग्राम के अंदर भारत का सबसे बड़ा अत्याधुनिक खेल छात्रावास स्थापित है। इसके अलावा दोस्तों भारत का सबसे बड़ा खेल प्रशिक्षण केंद्र भी पूछा जा सकता है। एच ए यू यूनिवर्सिटी जो हिसार के अंदर दोस्तों स्थित है, वहाँ पर जो है सबसे बड़ा खेल प्रशिक्षण केंद्र भी स्थापित किया गया है। तो भारत का सबसे बड़ा अत्याधुनिक खेल छात्रावास स्थापित गुरुग्राम के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजाद हिंद फौज के किस सिपाही ने मणिपुर की धरती पर तिरंगा फहराया? तिरंगे की दोस्तों हम बात कर रहे हैं, मणिपुर की धरती पर तिरंगा फहराया था। ऑप्शन राइट रहेगा हमारा ए, सूरजमल। दोस्तों सूरजमल, मेजर सूरजमल, पूरा नाम इनका मेजर सूरजमल रहेगा। आजाद हिंद फौज के ये सिपाही थे जिन्होंने मणिपुर, मणिपुर की धरती पर जो है इन्होंने तिरंगा फहराया था। तो यहाँ से भी दोस्तों हो सकता है क्वेश्चन उठा लिया जाए, तो हमें कवर करना जरूरी है। इसके इसके अलावा दोस्तों आजाद हिंद फौज का गठन 1943 के अंदर मोहन सिंह व सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। वहाँ से भी हो सकता है क्वेश्चन उठा लिया जाए। अफसर इसमें दोस्तों तीन सौ अठानवे थे, सैनिक दोस्तों 2800 के लगभग थे और शहीद जो हुए थे वो दोस्तों तीन सौ तिरतालीस यानी थ्री फोर्टी सेवन और थ्री, ठीक है। तो यहाँ से भी हो सकता है क्वेश्चन उठा लिया जाए, तो इस आजाद हिंद फौज के गठन के बारे में हमें संपूर्ण जानकारी होना जरूरी है। तो राइट ऑप्शन ए रहेगा मेजर सूरजमल।
किस सभ्यता के लोग निग्रो ऑस्ट्रेलियन जाति के थे? यहाँ पे दोस्तों सभ्यता की बात की गई है, किस सभ्यता के लोग निग्रो ऑस्ट्रेलियन जाति के थे? राइट ऑप्शन रहेगा दोस्तों हमारा ऑप्शन बी, सीसवाल। सीसवाल सभ्यता के दोस्तों जो लोग थे वो निग्रो, निग्रो ऑस्ट्रेलियन की एक हमारी जाति थी, उस जाति से ये संबंधित थे। इसके अलावा दोस्तों सीसवाल सभ्यता के कुल संबंधित स्थल हमारे उनतीस हैं। और दोस्तों अल्प मात्रा में वहां पर तांबे का प्रयोग जो है किया जाता था। और इसके अलावा दोस्तों तांबे के हत्ते व गंडासे भी वहां से मिले हैं। सीसवाल गांव दोस्तों आदमपुर जो हमारा हिसार जिले में पड़ता है वहां से संबंधित है। और दोस्तों सीसवाल सभ्यता के विकास की बात करें तो चेतांग नदी के किनारे ये बसा हुआ था, तो यहां से भी हो सकता है क्वेश्चन उठा लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, चंद्रशेखर आजाद स्टेडियम कहाँ है? चंद्रशेखर आजाद स्टेडियम की बात की गई है। ऑप्शन राइट रहेगा हमारा ए, फरीदाबाद के अंदर दोस्तों। चंद्रशेखर आजाद स्टेडियम कहाँ है? फरीदाबाद के अंदर। इसके अलावा दोस्तों स्टेडियम की आप एक कमेंट करें, अगर आप चाहते हो ट्रिकली वीडियो, तो हम ट्रिकली वीडियो जो है उसकी जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड करवा देंगे। ये दोस्तों फरीदाबाद शाहपुर गला गांव है एक, वहां पर स्थित है। और दोस्तों शाहपुर गला गांव एक पंचकूला में है, जो सबसे उत्तरी गांव है, हरियाणा का सबसे उत्तरी गांव पंचकूला के अंदर शाहपुर है। और शाहपुर कलां की बात करें तो फरीदाबाद के अंदर है, वहां दोस्तों हमारा ये स्टेडियम है चंद्रशेखर आजाद स्टेडियम। एकलव्य स्टेडियम दोस्तों जींद के अंदर है। तो चलो स्टेडियम फिर हम दोस्तों कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो बहुत सारी लंबी हो जाएगी। हरियाणा का एकमात्र वॉच टावर कहां स्थित है? वॉच टावर की दोस्तों बात की गई है। राइट ऑप्शन रहेगा हमारा ऑप्शन सी, गुरुग्राम के अंदर दोस्तों हरियाणा का एकमात्र वॉच टावर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, हरियाणा का मेलों का गांव, मेलों का गांव किसे कहा जाता है? ऑप्शन राइट रहेगा दोस्तों सालवान, सी। और सालवान दोस्तों गांव कहां पड़ता है? करनाल के अंदर। इसके अलावा दोस्तों ऊंटों का मेला, एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ऊंटों का मेला राज्य के किस गांव में बढ़ता है? तो ये बरालू गांव है दोस्तों लोहारू के अंदर, भिवानी की हम बात कर रहे हैं, बरालू गांव लोहारू भिवानी के अंदर दोस्तों ऊंटों का मेला राज्य के किस गांव में भरता है? हो सकता है दोस्तों क्वेश्चन उठा लिया जाए। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन सी रहेगा, सालवान करनाल। महेंद्रगढ़ में पाया जाने वाला खनिज जो आग में नहीं जलता। वैसे तो दोस्तों महेंद्रगढ़ के अंदर बहुत सारे खनिज पाए जाते हैं, यहाँ इसकी विशेषता एक पूछ ली गई है कि जो आग में नहीं जलता वो कौन सा खनिज है। ऑप्शन राइट रहेगा हमारा बी दोस्तों, एसबेस्टस। एसबेस्टस दोस्तों एक ऐसा खनिज है जो आज में आग में जो है नहीं जलता। तो राइट ऑप्शन दोस्तों इसका हमारा क्या रहेगा? बी। चलिए बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। महाभारत युद्ध से पहले कुरुक्षेत्र में कुल कितने युद्ध लड़े गए? महाभारत से पहले की बात की गई है।
ऑप्शन राइट रहेगा दोस्तों बी, बीस युद्ध महाभारत युद्ध से पहले कुरुक्षेत्र में लड़े गए। Right option B. Next question है, हरियाणा में उद्योग व व्यापार वर्ष का आयोजन किस वर्ष हुआ? उद्योग व व्यापार वर्ष। ऑप्शन राइट रहेगा दोस्तों हमारा बी, 2013। 2013 के अंदर जो है दोस्तों हमारा हरियाणा में उद्योग व व्यापार वर्ष का आयोजन जो है वो हुआ था। 2013 के अंदर दोस्तों और भी बहुत सारे कार्य हुए थे, हो सकता है वहां से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए। नई उद्योग नीति घोषित की गई दोस्तों, घोषित पूछ ली जाए तो 1 जनवरी 2011 के अंदर। और दोस्तों राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन जो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन देखा गया है 2012 के अंदर किया गया, पंचकूला के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, सर्वाधिक चौपालों वाला राज्य का एकमात्र गांव। सर्वाधिक चौपालों वाला गांव दोस्तों, राइट ऑप्शन रहेगा हमारा बी, रुड़की दोस्तों। और रुड़की गांव दोस्तों है कहां हमारा? चौपालों वाला राज्य का एकमात्र गांव रुड़की। और ये दोस्तों हमारा रोहतक के अंदर है। और कितनी चौपालें दोस्तों यहां पर है? 18 चौपाले। तो राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा, 18 चौपाले, रुड़की, रोहतक। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों हमारा, इस नगर को भी धर्मनगरी के नाम से जाना जाता है। एक और नगर पूछा गया दोस्तों, यहां जिला नहीं पूछा गया, नगर पूछा गया है। राइट ऑप्शन की बात करें तो दोस्तों बी रहेगा, तोशाम। तोशाम दोस्तों पहाड़ी, पहाड़ियां बहुत ज्यादा है और इन्हीं पहाड़ियों पर बहुत सारे मंदिर भी पाए जाते हैं दोस्तों, इसलिए इसको धर्मनगरी के नाम से भी जाना जाता है, इस नगर को धर्मनगरी के नाम से जाना जाता है। तो राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा। हरियाणा में स्लेटी पत्थर की खान कहां स्थित है? स्लेटी पत्थर की खान, राइट ऑप्शन दोस्तों रहेगा डी दोस्तों, रेवाड़ी। रेवाड़ी के दोस्तों कुंड के अंदर जो है हमारी स्लेटी पत्थर की खान पाई जाती है। और दोस्तों संयुक्त रूप से बात करें तो रेवाड़ी, महेंद्रगढ़ और गुरुग्राम के अंदर जो है स्लेट पत्थर पाया जाता है। और खान दोस्तों एकमात्र रेवाड़ी कुंड के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, सूर्या कंपनी उद्योग की स्थापना कहां हुई? ऑप्शन राइट जो रहेगा वो रहेगा दोस्तों हमारा सी, यमुनानगर के अंदर दोस्तों सूर्या कंपनी, सूर्या कंपनी की स्थापना यमुनानगर के अंदर दोस्तों 1973 से 1974 के बीच में की गई। तो राइट ऑप्शन दोस्तों हमारा रहेगा सी, यमुनानगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, कुंती के कितने पुत्र थे? बहुत ही शानदार क्वेश्चन बनता है, महाभारत से जुड़े हुए ये क्वेश्चन दोस्तों हमें कवर करने की बहुत सख्त जरूरत है। कुंती के कितने पुत्र थे? राइट ऑप्शन रहेगा दोस्तों हमारा बी। कुंती के दोस्तों कितने पुत्र थे? तीन पुत्र थे। यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे बन जाते हैं दोस्तों महाभारत से रिलेटेड, ठीक है। और इन पुत्रों का हो सकता है नाम पूछ लिया जाए। महाराज पांडु की दोस्तों दो पत्नियां थी, एक कुंती थी और एक माद्री थी, ठीक है। और इनके दोस्तों तीन पुत्र थे, युधिष्ठिर, भीम व अर्जुन। कुंती के, अकेली कुंती की बात की जाए तो दोस्तों युधिष्ठिर, भीम व अर्जुन। और माद्री के दोस्तों दो पुत्र थे, नकुल तथा सहदेव। ये दो पुत्र दोस्तों हमारे माद्री के थे और कुंती के दोस्तों भीम, युधिष्ठिर और अर्जुन। कुंती का दोस्तों वास्तविक नाम था प्रथा, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। तो राइट ऑप्शन दोस्तों इसका हमारा बी रहेगा। हरियाणा का अटेली क्यों प्रसिद्ध है? अटेली की बात की गई है, क्यों प्रसिद्ध है? ऑप्शन राइट रहेगा दोस्तों बी, क्वार्टर्स। दोस्तों क्वार्टर्स पत्थर के कारण जो है हरियाणा का अटेली प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में ज्ञान का सरोवर कहां स्थित है? ज्ञान के सरोवर की दोस्तों बात की गई है, ऑप्शन राइट रहेगा हमारा ए दोस्तों कुरुक्षेत्र के अंदर ज्ञान का सरोवर। दोस्तों जो हमारा ज्योति सरोवर का तीर्थ है उसी को दोस्तों ज्ञान का सरोवर तीर्थ कहा जाता है। ज्योति सरोवर तीर्थ का अर्थ है ज्ञान का सरोवर। तो राइट ऑप्शन दोस्तों ए रहेगा कुरुक्षेत्र। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के सैनिटरी सामानों का हरियाणा से ही उत्पादित होता है, यानी कितना, यानी दोस्तों कितना भाग उत्पादित होता है सैनिटरी सामानों का? ऑप्शन राइट रहेगा हमारा ए, एक तिहाई भाग दोस्तों देश के सैनिटरी सामानों का हरियाणा के अंदर जो है उत्पादित होता है। कितना भाग? एक तिहाई। और आज का दोस्तों हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा, सभी पंचायतें ऑनलाइन करने वाला प्रथम ब्लॉक है। सभी पंचायतें ऑनलाइन कर दी गई है, प्रथम ब्लॉक पूछा गया है। ऑप्शन राइट की बात करें तो बी रहेगा दोस्तों रानिया का किला, रानिया का किला, ओ सॉरी रानिया ब्लॉक। और दोस्तों रानिया का किला से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है। रानिया जो हमारा सिरसा के अंदर है, रानिया से बहुत सारे क्वेश्चन उठाए जाते हैं, तो वो भी हमें कवर करने जरूरी है। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे कुछ काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो एग्जाम में काफी बार पूछे जाते हैं। वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों डिस्क्रिप्शन लिंक में जो है टेलीग्राम का ग्रुप लिंक दिया हुआ है, वहां से आप वो ज्वाइन कर लें। उसके अंदर दोस्तों जल्द सारी की सारी पीडीएफ जो है वो भेज दी जाएगी। बाकी के पार्ट भी जरूर देखें। मिलते हैं दोस्तों कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।